मद्ध प्रदेश राजस्तान छेतिसगड इना सुबे दे विच बीजेपी सरकार बनाउन जा रही है पर हाले तक सीम दा चेरा नहीं मिलया ए इलेक्षन भी बीना सीम दे फेस तो ही लड़ी गई है यानि की प्रदानमंत्री निरेंदर मोदी हर सुबे दे विच बीजेपी द प्रदानमंत्री निरेंदर मोदी दी बीजेपी दा जल्वा इजड़ा मोदी दे सेर दे उपर है पाजपा भी इमें आखरी है जे मोदी पाजपा दे लिए फाइदे मन देते नुकसान दे भी हो साकते है ए लिडरा नू पता होना चाहिए जे कर नहीं पता था थोड़ा अ अपनी स्थिती भी मजबूत कर ली है कोई तोड़ नहीं है बीजेपी ले तिनाहीं पाजपा शड़ो कॉंग्रस ली भी प्रदानमंत्री निरेंदर मोदी दा कोई तोड़ नहीं है फिलहाल कॉंग्रस ने इस वार जो चार सुबह दे विच चोना होई है उन्हा चो सिर्फ तेलन गाना दे विच सरकार बनाई है बनाऊन जा रही है सीम दा नाम ता तै कर लिया है जित होई है कॉंग्रस दी तेलन गाना दे विच पाजपा हले ताक ये तै नहीं कर सकी कि उन्हादा सीम केड़ा है सियासी पनद आख देने की मोदी गेम चेंजर है ते सर्प्राइज देन दे विच माहर ने किसनों मिलेगा इस सर्प्राइज गिफ्ट क्योंकि रेज दे विच कई ने गाला सी मद्द प्रदेश तो ही शुरू कर लेने हैं मद्द प्रदेश जिते दो सो ती विदानसावादियां सीटां बीजेपी ने एक सो त्रेंट जितियां कॉंग्रेस च्छेहड ताकी सिमत रही है ता एथे हुन सरकार रिपीट होई है पर मुख मंत्री कौन है नोचे रहे है इस रेज दे विच पर उस दा की बनेगा जो मुझूद दा मद्द प्रदेश दा मुख मंत्री है शिवराज सिंग चोहान दी मैं गलका रहे हैं जिसनों मीडिया न लिख लिखने जे लिख लिखे जान दे सी ता गुडबाई नेता जीवजों लिखे जान दे सी चोन नतीजया तो पहला न्यू चैनल ने शिवराज सिंग चोहान दी छुटी तया कार देती सी चार बार मुख मंत्री दी सों चुकन वाले इस नेता नो शायद खलके दे दो लिख लिखे जोना बीना सी चैरे तो लड़ियां गें पाजपा ने क्योंकि पाजपा ने छोहान नू सीम दढ चेरा नहीं सी अलान किता ते नाही कोई होर मेदान दे विच उतारया सी पीयम मोधी दे फेस ते ही वोटा लड़ियां गें 5 दिसंबर दा जदो देन शिवरा सिंग चोहान ने सोशल मीडिया ते एक वीडियो ब्यान जारी किता केहा कि पार्टी वलो मैंनो जो वी काम सोंपया गया मैं उसनों पूरी लगन आते इमानदारी दे नलब पूरा करांगा मैं ना पहला मुखमंत्री दे आउदे दी दौर दे विच सीत नाई हूना श कि मद्ध प्रदेश दे विच जेकर शिवरा सिंग चोहान नहीं है ता फिर कौन है उनना दे ब्यान दे वी कई अर्थ डूंगे निकल दे है क्योंकि उननने खुद कया सी कि राजनीती दे विच हर चीज नूं डूंगा अर्थ कड़ना हुंदा है डूंगा अर्थ निकल द मद्ध प्रदेश दे मौठ मंत्री मुख मंत्री अउदें दे दावधार जानवाले यांदे विछ जीहादवा क्यों है कि उन्हा ने सरकाजो दावे हो रेने एक मजोर क्यों पहरेने क्योंकि एक जड़ा है मनोवल नहीं है जो वी लीडर मिलके आ रहा है उद दावा ता नहीं कर रहा है पर अंदर खाते चावाने कि सानू सीट मिले शिवरा मुख मंत्री दे दोड़ दे विच ना समझ दे ओन पर सुब आभी कहा कि मजबूत दावेदार ने हो क्योंकि 17 साल तो मुख मंत्री रे ने मद्ध प्रदेश दे चोन जित जड़ है इस वार दी जो चोना हुए इस दे विच लाडली जड़ी है इना दी सकीम सी ओ गेम चेंज आभी है ते एक टाकड़ पाइचारे दी अबादी दे विच तक्रिविट दी पैंठ भी है गी है सौ विदान सवा दी सीटा एथी है याने ते संगठन ते शक्ती विच का आर जड़ा है ताल मेल बनावन दा इनानू कामपूरी तना दे नाल जान दे है सांग यानिकी आरस मिन्यवाद होन वालियां लोकसवा चोना नू भी ते आनच रखे जाना की जेड़ावे ऐसी सीम बनागे उस फेस दे उपर ही लोकसवा दियां चोना लड़ियां जानियाने ता इस रेश दे विच जेकर दिखे जावे ता प्रहलाद पटेल भी शामल है शिवरा सिंग चो ह पाटी दे कौमी जर्नल्स कतर ने पच्छे मंगाल दे विच इना नू इंचार्ज लगाया गया सी उथे बीजेपी ने इना दे चोन प्रबंदन दे राही पाटी नू स्टैंड किता सी विजेवर्गिया केंदरी गराय मंत्री अमित शादे क्रीबी मने जान दे पाजपा इना दी अगवाई दे विच इन दौर्दियां सारी नौ सीटा जितियां ने जिस सीट तो भी कहन देने की विजेवर्गिया जेता दे आ है ओ पाजपा दा गड़ बन जान दी है शिवराज पहला भी मंत्री मंदल दे विच इन पहला भी मंत्री रह चुके ने अगे आजन दा खेती वाड़ी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर मध्य प्रदेश दे विच पाजपा दी चोन परचार कमीटी दे मुखी सी मोधी कैमर दा एक पुराना चेर है इसलिए मोधी दे नाल काफी नेड़ता है जोदो तो उस सुब्वे दे विच परदान बने ने पाजपा बलो ता ओ नरेंदर सिंग तोमर नू ही पसांद करनगे कि मेरी जगादे उपर तोमर नू बना दितो क्योंकि तोमर नू बना दो क्योंकि यारी भी जड़ी है ओ इना दी खास है जोती राद दित्या सिंधिया एक वड़ा कराना कॉंग्रस नू छाड़के पाली सब्तों कमजोर मनने जानवाले गवालीयर चंबल दिविच एक वर फिर तो सिंधिया दी जड़ी है उत्तमक सुनाई दिती है इस वर पाजपा ने 18 सीटा जितियां है इस जगा तो ओ ते इस दिविच जड़ी खास पूमकर नगवाई है और जोती राद दित्या पंजाब दे गौंडी सुबा राजस्तान एथे गल करते हैं एक सुनड़ी नमे विदानसवादियां सीटा हैं बीजेपी ने 115 कड़ियां कॉंग्रेस 69 ताकी ही सीमत रह गी है पहला अशोक कहलोत दी एथे सरकार सी कॉंग्रेस दा कॉंग्रेस दे सीम दा याद्दू इस दा सही जवाव किसे दे कॉल भी नहीं है क्योंकि मुखमत्री दा फैसला दिली तो ही हुना है सुबा सरकार सुबे दे वेचे सुबे दी पार्टी सुबा पदर दी पार्टी नहीं तैय कर सकती पर नतीजे दे अगले देनी ही वसुंदरा राजे सरगर्म हो गया जो इस रेस देवेच इस तो बाद कई सवाल भी उठेने कि वसुंदरा राजे तीसरी वार मुखमत्री बननगे कि अर्जुन मेगवाल जहां कि रोडी मीना जड़या उन्हानू बनाया जावेगा क्योंकि अगे लोकसवाद यह चोना आरियां ते दलित जहां अधिवासी पत् केंदेने फिल्हाल उन्हादा ना मजबूत दावेदारियां देविच शामल है क्योंकि दोवार मुखमंत्री रह चुके है उन्हादे कोल प्रसाशनिक तजर्बा भी है सब तो वड़ी काल यह है क्यों अपने कार्चकाल देविच वार वार जड़िया ओ सरकार नहीं सी बन नहीं सी मिली पर एक एक्सपीरेंस जड़ा है उन्हानों 10 साल दा ओ जड़ाय है विसुंदरा राजेली साबित जड़ाय सही हो सकता होर राजस्तान दे विच केड़ी केड़ी नाम है जो सामने आ रहे है उन्हादे विच है केंदरी मंत्री अर्जुन मेगवाल सांसब सब्सक्राइब क्रोडी मिनना द्याकुमारी केंदरी मंत्री गजेंदर सिंग शेखावत इवी रेश दे विच ने अश्वनी वैश्नव इन्हादा विना सब तो उपर है इस तुलाबा सुबा प्रदान सीपी जोशी ते नाल दिनाल 36 गर्दे चोन इंचार्ज ओ माथूर दा नाम भी इना दावेदारियां दे विचे मन्या जान दे गल करांगे आखरी 36 गर्दी जिते पाजपा ने अपना चंडा गड़े है ते सरकार कॉंग्रस दी सता थो लाके अपनी सरकार होन बनान जारी है एथे मुखमंत्री दा चेरा जल्दी सामने आई जावेगा जदो जदो ताक तुसी पाड़ दे होंगे सोन दे होंगे उस तो बाद कुछ केंटें दे अंदर अंदर नाम सामने आ सकते पाजपा दे कौमी मीत परदान ने डॉक्टर रमन सिंग इनाने किया है कि सीम बारे फैसला तेन दिना दे अंदर अंदर लिया जाएगा अब्जर्वर गरने जल्दी ही विदायका दी मीटिंग करुंगैं दूसरे पास से ते न जेतर अंदर शान्साव गोंती शाइं अते रेनुका संग इनने लोगसवा दी मेंबरों अस्तीफा दे दिताए। पाजपा ने विदानसभा चोना चे चार संसर मेंब्रानू मेदान दे विच उतारया सी, जिना दे विचो सिर्फ विजे वगेल नू ही हारदा समना करना पे 83 जेतली सी, चर्चाए की वदा एकदल दी मीटिंग आठ दिसंबर नू हो सागती है, ते सोंच और किसमागम 10 दिसं तबनी हुई है कि आसी तिनना सुब्य ने विच चे सी एम किस नू बनाना।